यह क्या है नेरी पर्मेशन के बिना मुझे छूना मत मेरा मतलब है पर्मेशन लेकर तुम मुझे छू सकते हो एक मिनिट एक मिनिट मेरे पती मुझे अभी कॉल करने वाले हैं हेलो हां जी क्या कर रही हो बोर हो रही थी तो टीवी देख रही थी एक नई फिल्म आई है ना इटीवी पर चित्रम माँ टीवी पर प्रेम कथा चित्रम जैमिनी पर आरेक संट्र तुम ऐसी फिल्में तो नहीं देखती हो वो मैं यहां केले रहकर बहुत बोर हो रही हूं आप जल्दी क्यों नहीं आ जाते दस मिनिट मारा हूं क्या जी दस मिनिट में पहुंझ जाओंगा ओ ठीक है जी मेरे पती कल सुबह दस बजी तक नहीं आने वाले तुमने मुझे मारा क्यों हां कर दोफर भाग्पन मुझे अबी से कहला लाइट ओके मेरे पती आगए इतनी जल्दी कैसे? अब मुझे क्या परता चलो निकलो जल्दी अबर बाई की आवाज नहीं आई अरे, ऐसे टाइम पर तुम मुझे उल्टे सवाल क्यों पूछ रहा है अगर उसने हम दोनों को एक साथ देख लिया ना तो माट आले ना, देख लो यहां से, जल्दी करो अरे, कहां से जाओ मैं? यहीं कहीं छुप जाओ, जल्दी करो अभी आई जल्दी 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 करो चुम जाओ वो अंदर अपना शूस भूल गया थोरा थना उसने देख लिया तो जान से बार डालेगा, वो समझ में नहीं आता जाओ आरे, आरे इतना टाइम क्यों लगा? मेरी आँख लग गई थी आपको भूख लगी है क्या? खाना लगा दू? नए मैंने खास आपके लिए चिकन सांबर और रसम बनाया है क्या बोली? मैंने चिकन सांबर और रसम बनाया है खाएंगे क्या? नहीं क्या करो? अभी आप सोएंगे ना? बिस्तर ठीक कर देती हूँ आप कहां जा रहे हैं? ना आने जा रहा हूँ ना आने के लिए? क्या? नहीं मैंने सुचा कि गरम पानी कर देती हूँ ज़रूरत नहीं है क्या हुआ जी? चुआ है बाहरा आजाई बाहरा आजाई मैं देखती हूँ आजाई आप कोई बात नहीं दो बारा दिखा तो मार डालूँगा क्या हुआ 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 क्या अरे बाप्रे कहां पस गई मैं अगर तुम पकड़े गए तो वो तुम्हारी जान ले लेगा रुको में आती हूँ क्या हुआ दूद यहां लेकर आओ आप आज वो नहीं पियेंगे मूड नहीं आज मैं तो मैं रोज पीने वाला शराबी लगता हूँ क्या लाइट अफ करो और सोजा अरे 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 अरो ऊचर। अरेजु झाला, अर्डेल लेखे. मार... क्या हुआ? मुझे नीन नहीं आ रही है सूने की कोशिश तो करो, आजाएगी अब जाना यार जाता हूं जाता हूं गीता, हाँ, क्या हुआ बबी, सिद्धु पिछले चार साल से तुमसे प्यार करता है, प्रीज एक्सेप्ट कर लो ना, अरे, मैंने तुमसे कितनी बार कहा है, कि उनसे दूर रहा करो, गीता, तुम जैसा सोच रहो वैसा नहीं है वो, उसने सारे बैकलॉक्स क्लियर कर ली है, वो कैमपस इंटर्वी में सिलेक्ट हो गया है, और जॉब भी मिल गई, तुम मुझे समझाने की कोशिश मत करो, मैंना उसे बहुत अच्छी तरह से जानती हूँ, तुम उसके रेकॉर्ड्स लिखते हो, उसके प्रोजेक्ट्स बनाते हो, और सिर्फ तुम्हारी वज़े से वो एक्जाम में पास होता है, तुम्हारी वज़े से कैमपस में सिलेक्शन हुआ है, वो किसी काम का नहीं है, और ये मुझे अच्छे से पता है, वो माने की क्या, वो दोनों क्या बात कर रहे होंगे, मैं ली प्रेडिंग करता हूँ, ऐसा मत करो बोबी, मुझे भी अच्छस भी नहीं है, गीता, ये रख लोना उसे अच्छा लगेगा, उससे कहना कि इसे डस्ट बीन में डाल दे, याँ, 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 इसे भूल जायार, क्योंकि उसमें सिर्फ एक ही खास बात है, कि वो प्रिंस्पल की बिटी है, बाकि उसमें कुछ अच्छा नहीं है तो उसे भूल जाओ एक्स्क्यूज मी अरे सिदार्थ तुम ना अपने हाथ पार कर रहे हो तुम्हारा किस्सा खतम कर दूगी उसने अपने बाप को बता दिया तू अबे उस बढ़े की तुम लोगों की हिम्मत कैसे हुई मेरी बेटी को प्रपोस करने की तुम्हे छोड़ूंगा नहीं सुशीला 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 को सस्पेंट किया जाता ऐसा एक लेटर टाइप करो उसके बाद पूरा कॉलेज खुशी मनाएगा सुशीला सुशा ची किस किसैं,सु इस कॉलेज की हो जादा आसमार्ट बन रहे हो तुम्हें क्या हो गया वो प्यार जो प्यार को प्यार करता है प्यार को प्यार करने वाला सुशिला इसका भी क्यरेक्टर सर्टिफिकेट तयार करो येस सर्ट आप कोने बिटा है रमेश और कमपनी डैड जो ना मिले उसके लिए क्या अब करो सुशिला सर अगर हम इसी तरह सब को बुरा कैरेक्टर सर्टिफिकेट देते रहेंगे तो कोई मतलब नहीं है लेकिन अगर हम किसी एक को देंगे तो तो क्या मैं ही बेकार हूँ येस सर एक काम करो मेरी बेटी को ही सस्मेंट कर दो डैडी इसी में हम लोगों की भलाई है गुड आइडिया सर अब जाओ जाके टीवी पे सास बहु का सीरियल देखो डैडी ए सिद्धू के बच्चे जा जाके मजे कर ले लेकिन याद रखना प्रजेक्ट लटका हुआ है तुझे दिन में तारे दिखा देगा है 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 हमारे कॉलेज के तुल्णा में न जेन थियू की लड़कियां जादा खुब सूरत है अच्छा बिलकुल सही का तुने ये बातों सचे मैं सेच बोल रहा हूं है ये ये किसी के एक्जाम का हॉल टिकिट है और साड़े दस बजी है इसके विना वो एक्जाम नहीं दे पाएगी अभे आदे घंटे में पेपर है अभी दे कराता हूं एक मेरे समझा तक वो नहीं आते तब तक खाने के लिए कुश मंगा ना सर प्लीज देखो तुम बिना हॉल टिकट के एक्जाम में नहीं बैठ सकती अलो मैं इतना समझा रहा हूं तो भी नहीं समझ रही है क्या लड़की है हेलो बोलिये कहा हो तो मैं मैं मन्दिर में हूं मन्दिर किसली गई थी मैं मैंने एक मन्नत मांगी थी ना इसलिए ठीक है पूजा कर लो बाद में कॉल करता हूं ठीक है थांक यू सो माच एक बार और थांक यू बोलना पड़ेगा वो किस लिए यह तुम्हारा हॉल टिकेट है भगवान तुमने मुझ पर बहुत बड़ा हैसान किया है थांक यू सो माच हुआ हुआ है हुआ हुआ है हुआ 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 है अबे शिद्धू हमारी कॉलेज में इतनी सारी लड़कियां है तुझे प्रिंसिपल की बेटी ही क्यू चाहिए अगर हम अबने प्रोजेक्ट में फेल हो गया तो हमारी नौकरी भी हाथ से जाएगी है लड़कियों पर जब जवानी का निखार जड़ता है न तो बहुत होट लगती है वो तेरी भैंस की टांग इसर जलते तवे पर बैठे हैं और तुझे बस आंट्यों लड़किया चाहिए तो बाल कुष्णा का फैन होई नहीं सकता अरे जो कुछ भी होगा वो बाबी खुद समाल लेगा ना तुझे बाल कुष्णा का ना मिजब बस जब तक पुरा नहीं करेगा तब तक शराब और सिक्रेट से दूर रहेगा जड़ा प्रोजेक्ट पे फोकस कर यार नहीं तो नहीं लग जाएगी चल स्टार्ट कर कैसे भी करके से सुबह तक पूरा कर देना कर देगा ना तेक है चल कि अब तो तो हां बोलो मां क्या कर रही हो बीटी सुबह जो पेपर दिया था बस वही चेक कर रही थी कि कितने मार्क्स मिलें माल कर बेटी अगर तमाची को पता चला कि तू पढ़ाई कर लिए तो चीना हराम कर देंगे हमारा हॉस्पिटल गई थी गई थी मा मामोली से साइक्यार्टिक प्रॉब्लम है उनका मानना है ज्यादा ट्रेंशल लेने की वज़े से हो सकता है टाबलेट लिख कर दी है यह सब हमारी वज़े से है बेटी हमने तेरी शादी करके जिंदगी नरग बना दी हमें माफ कर दो बेटी मा मैं यहां पर खुश हूँ आप बिल्कुल भी परेशान मत हो पता नहीं कैसे उसे परदाश्ट करती हो क्या उसे पता है कि तुम हमसे बात करती हो नहीं मा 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 शायद वो आ गए है मैं फोन रखते हूं बाद में बात करती हूं हाँ अपी आई हाँ दर्वाजा कोलने में इतनी देर क्या हूं वो गैस पर दूछ चड़ा हूँ है अच्छा खाना निकालो अभी नहीं हॉँ अभी आई घ हॉँ का होॉँ अपी आई क्या है यह दूद तुम पीलो चेर्स लेट जाओ लेटो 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 सुनिये न कल बात करेंगे सुजा सबी परिशानियों का अंध हो जाता है बोलना बहुत आसान है मेरी जगह रहकर देखो तब मेरी तकलीफ समझाएगी बात से बात बनेगी जाकर बात करो कुछ भी बोलते हैं जाओ, खुद जाकर बात कर लो बड़ियाई प्यार लो कोई देगा तो लोंगी ना रख तेरा प्यार कुछ भी बोलते हैं छुप कर नहीं चाहिए मुझे हाई, दिस इस बॉबी वो हॉल टिकेट लेकर आया था ना हाई, थैंक्स तुमने सच में मेरी बहुत मदद की थैंक्स बोल के टाल रही हो कॉफी नहीं पिलाओगी क्या एक्साम के बाद में तो मैं ढूण रही थी पर तुम मुझे कहीं नहीं दिखे तो हम कल मिलें ना मुम्किन, मेरी एक्साम खत्म हो चुके हैं अब मैं कल्यान कभी नहीं आऊंगी तुम इतने डल क्यों हो क्योंकि एक ब्यूटीफुल लेडी के साथ कॉफी पीने का चांस मिस कर दिया तुम शादी शुदा हो है ना, तु अबे तक सोई नहीं शादी का सोने से क्या संबंद है? मतलब तुम अकेला मैसूस नहीं करती होगी ना इसने अबे तक रिपलाई क्यों नहीं किया ओ, उन्हें तुम्हारे एक्जाम्स के बारे में पता नहीं है ना तुम्हें कैसे पता? मॉर्णिंग में गंटी मैंने बजाया था वैसे तुम कहां की हो? तुम्हारी एज? गलस सवाल तो फिर क्या हुआ? तुम्हारा फोन नंबर मिलेगा यह कुछ जादा ही तेज है गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग गुद मॉर्निंग गाड़ी की चाबी लेकर आओ दर्वाजा बंद कर लो हाँ हाँ बोलो कल तुम लाल साडी में बहुत होप्त लग लगरे हाँ क माई है यह इस कर दो कर दो कर दो कर दो क्या मैं तुमसे एक सवाल पूछों पूछो ना तुम्हारे पती रोमैंटिक हैं क्या बहुत ये तुम्हें कैसे पता हां मुझे क्यों नहीं बता होगा तुम कहना क्या चाते हो ठीक है ठीक है मैं तुमसे दूसरा सवाल पूछता हूँ कौन अच्छा खाना बनाता है तुम्हें तुम्हारी पडोसन हम मैं तुम्हें कैसे पता क्योंकि मैंने हूँ क्योंकि मैंने उसके हाथ का बुरा खाना कई बार खाया है बिल्कुल भी स्वाद नहीं था दुबारा कभी नहीं खाने वाली हेलो हाँ जी सुनो आज रात मेरी ड्यूटी पूने आए बेपर है इसलिए रात को गर नहीं आऊंगा तुम खाना खाके आराम से सो जाना है ठीक है जी बात में बात करता हूं हुम तुम्हारे पती रोमैंटिक है क्या तुम्हें कैसे पता तुम्हारे पती रोमैंटिक है क्या तुम्हें कैसे पता मैं जानना चाहती हूं कि मेरे पती रोमैंटिक है या नहीं यस यह क्या है नेरी परमेशन के बिना मुझे छूना मत सॉरी मेरा मतलब है परमेशन लेकर तुम मुझे छू सकते हो एक मिनिट एक मिनिट मेरे पति मुझे अभी कॉल करने वाले है हेलो हाँ जी क्या कर रही हो बोर हो रही थी तो टीवी देख रही थी एक नई फिल्म आई है ना इटीवी पर चित्रम मा टीवी पर प्रेम कथा चित्रम जेमिनी पर आरेक संट्र पर तुम ऐसी फिल्में तो नहीं देखती हो वो मैं यहां के लिए रहकर बहुत बोर हो रही हूं आप जल्दी क्यों नहीं आ जाते दस मिनिट मा रहा हूं क्या जी दस मिनिट में पहुंच आऊँगा ओ ठीक है जी मेरे पती कल सुबह दस बजी तक नहीं आने वाले तुमने मुझे मारा क्यों हूं कर दो करो करने वाले टाय हूं जब जब से कहा वा टे हुए नुट वह ओ हम लुट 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 अक्य व्ट लुट व्ट मेरे पती आ गए एतनी जल्दी कैसे अब मुझे क्या पता चलो निकलो जल्दी अपर भाई की आवाज नहीं आई अरे ऐसे टाइम पर तुम मुझे उल्टे सवाल क्यों पूछ रहे हो अगर उसने हम दोनों को एक साथ देख लिया ना तुम माठ आले का लिक्लो याँ से जाओ याँ सिजदी करो अरे कहां से जाओ मैं यही कहीं चुप जाओ छल्दी करो हाह अभी आयी चल्दी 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 खरो छुप जाओ अंगर वो अंदर अपना शूस भूल गया थोड़ा थन उसने देख लिया तो जान से मार डाले का, वह समझ में नहीं आता, चाहू आरे, आरे इतना टाइम क्यों लगा, मेरी आँख लग गई थी आपको भूख लगी है क्या, खाना लगा दूँ नए मैंने खास, आपके लिए चिकन सांबर और रसम बनाया है क्या बोली? मैंने चिकन सांबर और रसम बनाया है, खाएंगे क्या? नए क्या करूँ अभी आप सोएंगे ना, बिस्तर ठीक कर देती हूं आप कहां जा रहे हैं? ना आने जा रहा हूं ना आने के लिए क्या हूं? नहीं, मैंने सुचा कि गरम पानी कर देती हूं ज़रूरत नहीं है एए हाँ क्या हूँ जी? चुहा है बाहर आजाई, बाहर आजाई मैं देखती हूं आजाई आप कोई बात नहीं दो बारा दिखा तो मार डालूँगा क्या हूं अरे रे रे वाप्रे यह भगवान, अब मैं क्या करूँ? अरे बाप्रे कहां पास गई मैं? अगर तुम पकड़े गए तो वो तुम्हारी जान ले लेगा रुको मैं आजागे आधियों नगे तोग अदूद यहां लेकर आओ आप आज वह नहीं पियेंगे उन्होंड नहीं आज मैं तुम्हें रोज पीने वाला शराब भी लगता हूँ क्या हम् लाइट आफ करो और सोजो अरे अरे का अरता रोवने वेशने आफ की हम आदौा एजचे? एजचे? क्या हुआ? मुझे नीन नहीं आ रही है सोने की कोशिच तो करो, आ जाएगी आम हेलपलेस ए भग्मान, बचालो मुझे मेरे जैसा कोई नहीं और जगा मेरा ही राज चलता है दुश्मन सामेल दूर रहते हैं हाँ बोला तो हाँ ना बोला तो ना एक बार कमिट किया तो कमाल की डायलोग डेलेवरी सूपर यार इसलिए तो मैं नंद मुरी बाल खृष्ष्णा का इतना बड़ा फैन हूँ सही है वैसे बोभी कहां पर है पता नहीं नहीं पता क्या कल सुबा प्रोजेक्ट जमा करना है में हाँ यार यह तो मैं भूली गया था हेलो कहां पर है बातरूम में बंधू क्या कहा तो शाम से बातरूम में बंध है अपने बातरूम है नहीं देविका के बातरूम में देविका के डालना यह यह देविका कौन है अरे देविका मतलाब तू सच में किसी रोमियों से कम नहीं है भाई उन्हें पुलिस के प्रोपटी पर इहां तो गया यार अगर पकड़ा तो मुझे पॉइंट ब्लैक्रेंज से गोली मार देखा आगे चल कर तुम लोगों का प्रजेक्ट पूरा कॉन करेगा भाई ठीक ठीक है तो बिलकुल भी परेशान मत हो हम लोग देख लेंगे अच्छा एड्रस बता लोकेशन भीज राम ए अब हम क्या करेंगे बढ़ी सच में बड़ी मुश्किल में है हमें उसे बचा नहीं होगा यह बता राम का है अभे उसे छोड़ना हम दोनों ही चलते हैं वह ब कुछ पाता भी अगां एक हैं अधिक भी लगने का नहीं चुन्ना मिर्टी पैगलाना ये जल्दी लावे जल्दी लावे अरह जल्दी लात पर्थी अ यार तेवार के समय तो मैं पूरे जोश में होता था लेकिन बाद में सरकर निस पर बैंड लगा दी कबसे से रेव पड़ी बुलते हैं अरे इस पार्टी माने वाले लोग बहुत ही ओपें वाइंड होते हैं हां सच में सिद्व तू तो बोर रहा थे की पड़ूस के गाउं में है उस गाउं का नाम क्या हैं कामापूर क्या सुना नाम सुनके ही जोश आ गया फिर वह जाएंगे तो क्या होगा यार कामापूरा आम कमिंग इस गाव में कानून विवस्था है या नहीं यह कैसा बेदु का सवाल है यहां चारों तरफ लोग है नियम से पंचाय चलती है मुख्या भी सामने बैठा है इतना सब को छोने के बावजूत गाव में चोर घुमते हैं अरे तो मैं क्या करू क्या मैं सभी तिर्थ यात्राय र मिनट के लिए साइकल से नहीं उतर सकता ऐसी बात नहीं है चारों तरफ चोर घूम रहे हैं पता है ना अगर तुम्हारा ध्यान हटा तो तुम्हारे शरीर से कप्टे उतार कर भी ले जाएंगे वो ओ ऐसा क्या हज को रहा है तो तेरी अलड़ी कोई साइकल उड़ा के ले गया तो तुने अपनी सड़ी साइकल के लिए यहां पे पंचात बुलाई है बेहुकूप कही का दिमाग नाम के तो कोई चीजी नहीं है तो क्या करी चुप रहे ना मेरा मज़ा कोई नहीं तो अरे उसे बोलने मुख्या जी किसी ने भरे दिन के उजाले में मेरे ब्लाउस में हाट डालके पर्स निकाल लिया दिन के उजाले में उन्होंने तुम्हारा परस निकाला तुम्हें पता नहीं चला है मैंने नहीं सोचा था कि पर्ट चुराने के लिए हाट डाला है अब आप ही कुछ करिए सारी औरते दिन में पहरेदारी करेंगी और सारे मर्द रात में पहरेदारी करेंगे अरे यह क्या बात हुई दिन में आदमी लोग पहरा देंगे तो कभी कभार के मज़े के लिए हम अपने मकसद को छोड़ देंगे क्या बिल्कुल सही बात कही है और क्या अगर इतनी इच्छा जाग रही है तो मुण पे तॉलिय डाल के सोजाए करो आज से सभी लोग अपनी शिफ्ट के हिसाब से पहरें पे रहेंगे हां अच्छा अपना बॉबी कहा है एसाई के घर में एसाई के घर में उसमें अइसा कौन सा कांड किया दरहसल एसाई की वाइफ थोड़ी मैट्स में कमजोर है इसलिए वो उसके घर उससे ट्विशन पढ़ाने क्लिए गया था है यहां जा रहे है तुम लोग साई का घर का यह अच्छा उस गली में दूसरा मकान है क्यों पर एफयंट से लिचेम तो और मेरी तरफ सब्सक अपनिंडीग उसे वो रहा ए-क उत्वारे today थू उसे बस 2 मेंट संभाल ले तब तक मैं सोचता हूं कि Bobby क। कैसे भाहर निकाले अरे अरे रुकना पहले प्लान तू बनाने दे घव्य उसे कैसे निंका लेगा अरे मैं उससे कैसे निकालोंगा यार मैं ऐसाइका दर्वाजाए का थकता हूंगा फिर मैं उसको पूछूँगा, सर, आपकी पत्नी के साथ मेरे दोस्का काम हो गया है, तुसे बेज़े ना, पाटी में जाना है, सम्पल, वो उसे तेरे साथ नहीं भेज़ेगा, बल्कि सिधा उपर भेज़ देगा, यह वो हम लोग को क्यों मारेगा, वो यहां S.I. की पत्नी मुझे यहां पर लाया, अरे S.I. तुम लोग अपना प्लान बताओ मुझे, हमें उसका दर्वाजा खटकटा कर उसे पातों में उल्जा कर अखना होगा, और उसी वक्त उसकी पत्नी बॉबी को पीछे के दर्वाजे से बाद निकाल देगी, अरे Siddharth, गाओं में राद के ठोस वजे चाहिए, एक एमर्जंसी आ गई है, क्या है, सर, कल्यान हाइवे पे एक्सिडेंट हो गया है, सर, वो बहुत जख्टमी हो गया है, और आईसीउ में है, सर, और पूछने पे पता चला कि वो आपके गाउं से है, सर, प्लान काम कर गया, हिविकी, कार को पीछे के दर्वाजे पे खाड़ातर और बॉबी को होई से पिकर ले, और हमें साही को बातों मिल जाएंगे, इधना, अब का हुआ अपे दर्वाजा मत खटकड़ा, पर क्यूंकि कोई बैकडूर है ही नहीं, इसके दर्वाजे ही नहीं है, अब क्या करेंगे, अब क्या हुआ हुआ हेई! इसके दितलियों के बोल चल निकलते हैं! हेई! कौन हो तुम लोग? क्या काम है सर हम चेंटी कॉलीज के स्टुडलज शुटमें पिर चार नार दूस्त हैं सर हम लोग हमेशा साथ में रहते हैं सर चौथा दोस्त बॉबी है सर आपने कभी सुना है कि मैं सिखाते हुए बात्रों में लॉक हो गया है कोई अभे बसकर ये बॉबी के स्ट्री बंद करो और बताओ तो में क्या काम है बोलो सर कल्यान के एक्सिडेंट हो गया है सर और उसके हलत बहुत जादा नाजुक है और ह यहां मेरा ट्रांसफर हुआ है अच्छा एक मिनिट रुको सुनो तुम इस गाउं की किसी श्रीनिवास को जानती हो नहीं मैं नहीं जानती मुझे नहीं पता अपने पलोसी महेश्चे पूछो कितनी सुन्दर है याद बॉबी ने मैंस एक्जम पास कर लिया क्या है वो भी डिस्टिंक्शन के साथ तुझे कैसे पता हर सवाल का जवाब देना ज़रूरी नहीं खुद ही समझा अच्छा है महेश्ची महेश्ची क्या खुदरत की रचना है सारी मुझे लगा कि पुराने एसाई की पत्नी ने बुलाया है महेश्च सार आप भी यहीं पर है क्या उसका नाम क्या है श्री निवास ओ श्रीनू है जानता हूं सार पोचा श्रीनू अगर गूगल में मुझरीम का नाम सर्श करेंगे तो यह मिल जाएगा वैसे क्या हुआ है सार उसकी गाड़ी का कल्यान में एक्सिडेंट हो गया है श्रीनू की गाड़ी का एक्सिडेंट हम इन लोगों न बताय आँ यह सब तो शकल से ही पोकिट मार लग रहे हैं उसके कि अश्चाय के गर में कौन सी पंचायत कर रहा है सही घाइम पर आये हो तुमारे श्रीनू का कल्यान हाइवे पर एक्सिडेंट हो गया है श्रीनू का एक्सिडेंट हो मेरा नाम राजा पुली हो राजा तो राजा सर् कैसे पता कि यह मर्डर है यह पक्का मर्डर प्लान है मिझे ने पंचाय चुनाओं में अपना श्रीनू मुख्या के खिलाब चुनाओं में खड़ा हुआ था उन दोनों के भी सबर्दर्श ठक्र थी उसी खुननस में आकर जरूर उसी ने मर्डर किया होगा यह श्रीनू मैं तुझे नहीं चड़ूंगा मेरे खिलाब खड़े होनी की हिम्मत कैसे हुई तेरा समय पूरा हो गया है और सभी को यहीं लगेगा कि लॉरी के हाथ से में तेरी मौध हो गई लॉरी से लॉरी तेरा टाइम पूरा हो गया है सर मुझे पूरा यकीन है कि अच्छिनेंट में मुख्या का हाथ है मैं अभी साबित कर सकता हूं एच्छिनेंट कैसे हूँ बता लॉरी ने उला दिया देखा न सर मैं अभी आपको और सभू देता हूं सर एई श्रिडू को फॉन कर फॉन कर पॉन कर भाई फॉन स्विच ओ लेख लिए ने सार और कितने से बुच चाहिए एक्सिदेंट के लिए यही जिम्मतार है हां सर अब अपने दोस्त का पता लेंगे मुख्या को छोड़ेंगे नहीं रुक जा पहले हॉस्पीटल जाकर श्री निवास की स्रीनाख्त करनी होगी उसके बाद मुख्या का हाथ है कंल्या नहीं पता करना पड़ेगा उसके बाद यह कोई कदम उठा सकते हैं मैं तयार किया आथ हूँ काल्यान जाना है का है का मेरे पती-कल्यान-जारे मेरे पती-कल्यान-जारे रहेंगे भोप भोप Bobby घख दूगी ० मैं बॉबी को भेश दूगी मैं ये गलती तो बारह कभ हे नहीं करोंगी इं। स्टक गभे निए अ कि अजू आति मेरे आतनीस प्रुतों थुक्रूण हो सिर मेरे खुछ किसा हूं टो थू इसलिञे मिमने चारंणों भूर देखा न, सुन लिया ने क्या बोला, मैश, तु बस कमाल देखे रहे, सर, सर, अभी मुख्या कहां पर होगा, तीर थेया तरह पर सर, और उसकी फैमिली, वो लो घर पर ही हैं सर, उसकी आउराथ, छोटे बच्चे, एक काम करो, सर, उसके पूरे परिवार को मेरे गर ले कर एसाई के घर पर कोई हमला करने के इमत नहीं करेगा, कभी-कभी ऐसा होता है न, निकल यहां से, छोड़ना यार, निकल यहां से, नहीं, अरे छोड़ना, आरे छोड़ते हैं, अरे ओ शशीकला, मुझसे पहले क्यों उतर गई, नीचे दिखा रही है, ऐसी बात नहीं है अरे चंद्रकला, तू भी तो मुझसे पहले उतर गई, तू हद से बाहर जा रही है, हद से बाहर जाती तो मोटी तगड़ी होती, सूखी दूबली पतली नहीं, उतर जाईए, तेरे ताने अच्छे से समझती, अरे ड्राइवर महाशे, आज कल गाउं भर में चोर घूम र अगर यह सब घर के अंदर चले के तो बॉबी को निकालना मुश्किल हो जाएगा, प्रबल्लम हो जाएगी, सब तेरी तो अगर से मारा ना तो सारी सचाई बता दूगना मैं, जए बाहर जाए, जए बाहर कुछ, जए बाहरा कुछ, जए बाहरा कुछ, सुन रही हूं, अलब के मेरे वापस आने तक इनका खयाल रखना अगर मेरे अलावा कोई भी आये दर्वाजा मत कहलना एई, सर, सर, तुम लोगों नहीं श्रिनिवास को हॉस्पिटल पहुंचाय था? आहाँ, सर, कौनसे हॉस्पिटल? कल्यान कौवर्मेंट होस्पिटल एक आदमी मेरे साथ चलो सर एड्रिस नहीं मिला तो तुम बता सकतो काम आसान हो जाएगा ओके सर तुम नहीं यह ज्यादा होशयार लगता है नाम क्या है? राम सर चलो अपना ध्यान रखना इसे क्यूं बोल रहे हो? डर लगे तो बाल कृष्ण है ही तुम दोने को डर लगे तो मेरे नाम की मालाज अपलेना हेई हाँ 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 बोलना अच्छा हुआ इस गाव में शीनू है लेकिन हॉस्पिटल में और आइस्यू के अंदर शीनू है इसकी कोई गरेंटी नहीं उन सब को जरा धहन से देख जब इन्हें पता चलेगा कि हम जूट बोले हैं तो यह आइस्यू में तुझे लिटा देंगे तब तो तेरा बाल कृष्णा भी कुछ नहीं कर पाएगा जो क्यों रहे बड़ी परिशान लग रही है आखिर असे हो क्या ग्या है मुझे क्या पता है लड़की तुम्हारे यहां ऐसा ही चलता है क्या कि महमानों को कुछ नहीं पूछते हां बताए ना क्या लेंगी आप मुझे घूर ना छोड़कर जाकर मेरे ले कुछ पीने के लिए लेकर आव यह खड़ी क्यों है बोलो ना कुछ लाने के लिए मेरे लिए जूस माजी के लिए एनरजी ट्रिक और इनके लिए कॉफिए बहो एक बार फिर से बताना इनकी सास के लिए कॉफिए मेरी सास के लिए बूस्ट और मेरे लिए जूस क्या करूं मुसीबत मोल लेले अरे बताओ अब मैं क्या करूं मेरे पती बाहर गये है तो इसका मतलब मैं बाहर निकल सकता हूند रुखो अब भी नहीं मेरे पती तो बाहर चलेगा लेकिन साथ आठ लोगों को घर पर छोड़ कर गए जैसे ही मौका मिलता है दर्वाजा खोलती हूँ तब तक रुको एई जल्दी से राम को फोन करके पता कर नॉट रिचिबल आ रहा है यार कहीं उन सब को यह पता तो नहीं चल गया कि वहाँ पर श्रीनू नहीं है तुम लोग क्या चुपा रहा है हो हां क्या है क्या हुआ मैं कोई परशानी है क्या मुझे इंचोर जैसे दिखने वाले चीटुनों पर शक हो रहा है यह लोग हमारे श्रीनू को नहीं जानते मुझे ऐसा लग रहा है तो इस बात पर लफड़ा करने की कोई ज़रूरत नहीं इसके लिए मारने की ज़रूरत है हां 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 इस ग्रूप फोटो में श्रीनू कौन है बताओ तुम लोग को नो ध्यान से देखो श्रीनू को पहचानने में इतनी देर क्यों कर रहे हो तुम लोग तुम लोगों ने ही उसे हॉस्पिटल में पहुंचाया था ना तो पहचान लो ना इन चारों में श्रीनू कौन है बताओ हाँ इन लोगों ने अपने दोस्त की ही मदद की है और तु इन पर शक कर रहा है अपनी हरकतों से कभी बाज नहीं आएगा है इसकी बात मत तुनों चलो पागल रहे है तुन्हें श्रीनू को कैसे पहचाना वहां देखो और उस तरफ अपने चारों तरफ देखो क्या बात है यार फिलाल पोस्टर ने तो बचा लिया लेकिन आगे क्या हो गया बता ना क्या करें बॉबी को कैसे निकालेंगे कुछ कर यार यह सच नहीं है यह सच नहीं है ऐसा कुछ नहीं है यह सच नहीं है माजी आपने मुझे इसलिए डाटा क्यूंके दोफैर को मैंने उनके लिए चाय नहीं बनाई इसलिए आज रात जब वो घर आए तो मैंने उनसे पूछा सोना है क्या इसमें मेरी कोई गलती नहीं है माजी तुम यहां क्या कर रही हो हां कॉफी में शक्कर कितनी डाली है यह पूछने के लिए आए थे तिन चमच मेरे दो चमच इनके और एक चमच इनके सास के लिए याद रहे अगर आज के बाद इसकी घबराहट देखकर मैं दावे के साथ कह सकती हूँ कि जरूर इसके बातरूम में कोई है मुझे नहीं लगता यकीन से कह सकती हूँ जरूर ऐसा ही है आपको कैसे पता एक्सपीरियेंस है एक्सपीरियेंस बीचारिस ससूर जी बात हुआ अखीखी करना बंद करो और ये बताओ कि पता क्यासे करें मैं उसे कहूंगी मुझे बातरूम जाना है अगर वो आसानी समान गए तो समझो कोई नहीं है मगर उसने ना नुकुर की तफ़क का अंदर कोई है ये लीजी बेटी मुझे ज़रा बातरूम जाना था मुझे डाइबटीज है ना बार बार जाना पड़ता है तुमने पाप किया है श्री देवी मैं तुम्हें नहीं छोड़ूँगी बेकार में ना करने हो तुम कभी-कभी कैसा टॉर्चर करते हैं ना हाँ मुझे बातरूम दिखाओ ना कहा आंटी बातरूम का फ्लोर बहुत स्लिपरी है आप फिसल जाएंगी बाहर एक बातरूम है आप वहाँ जा सकती है तुमने शिर्णू के दोस्तों को नहीं देखा हम पे टूट पड़े तो हम लग किया तो जान से मार दिया तो मैं इसी बातरूम में चली जाओंगी चलो जाओ ले जाओ इन्हें चलो बेटी अप्राइबिन तो में पर्दाइब और्दाउ सकती है आए आर इले vicious ौग्री जशा फ्ली के सकती है अभ ईलेगी अभीज अव्री शिर्णू शिर्णू मैं उस मुख्या को छोड़ूंगा नहीं कोई श्री निवास यहां पर एड्मिट हुआ है तेरी जवान ले लुग अगर ले लिकला तो कि आरे हमेरा शीनु भै नहीं आर स्रीनु अब में मुख्या को छोड़ू नहीं है एक और में अराम से एक और आठ्मी जाकर चेक करो ए राजू तुदे क्या अरे नहीं नहीं आपना सिनु भाई नहीं है तो बार पास फोटो है ठीक है चलो करो बदिषय को बार बढ़ से कुछ ग्राम हो आफ अपर है कोरद्स को आफरンダ्स को अपर कुंगर कर दो मिद्स का ऑ्क करक्ड़ सोटु है अरे, मुझे तो दिखाई भे नहीं देता है ठीक से, चल्दी चल्दी में अपना चश्मा ही भूल गई कुछ आवास भी नहीं आ रही कोई आवास नहीं आ रही छोड़ो, धिरे धिरे सुनाई देना भी कम हो गया क्या दूर से देखने की कोशिश करती हूँ अरे, दिख नहीं रहा अरे, जगह भी कितनी कम है यह दवा ले लिगेगा सर, आप यहां कैसे आना हुआ मैं ठीक हूँ, आप कैसे हैं? आप यहां कैसे, यह तो आपका एरिया नहीं है वो मैं एक एक आक्सिडेंट केस के सलसिले में यहां आया था लेकिन वो पहचान में नहीं आ रहा है हम उसका चेहरा देख सकते हैं एक बार कम से कम पांच दिन तक तो उसका चेहरा देखना बहुत मुश्किल है क्या किया जाए? तो कैसे पहचान होगी? ट्रीटमेंट से पहले हमने उसका चेहरा पहचानने की कोशिश की लेकिन बहुत कोशिश के बाद भी उसका चेहरा नहीं पहचान पाए और ट्रेटमेंट शुरू कर दिया सर इसे लेकर गवाल ना बबाल खड़ा कर दिया है क्या हम उसे एम्बुलेंस में ले जाकर गवालों को दिखा सकते हैं बाद में वापस ले आएंगे हॉस्पिटल के रूल के हिसाब से तो आप नहीं ले जा सकते लेकिन जैसा सिच्वेशन बता रहे हैं उसके हिसाब से ले जाइए अरे तुम जा के अपना काम करो कोई मिला क्या बातरूम के अंदर एक खोके के सिवा कुछ भी नहीं है मुझे पूरा यकीन है वो उसी खोके मे होगा है मुझे नहीं लगता मैं सही कह रही हूं पक्का वो उसी में होगा इतने यकीन से कैसे कह सकती हो एक्सपीरियेंस मिचारे सासूर जी क्यों दात दिखाना बंकरो और सोचो कि अब आगे क्या करना है एक कुछी देर में वो ऐसा है भी गाउं पोँच जाएगा उपर अरे बच्चे लोग तुम लोग कुछ क्यों नहीं रहों क्या खेले हमा चपाचिफी खेलो ना अरे क्या करें तुम लों चलो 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 बैठ जाओ ना अगर बैठ जाओ बैठ जाओ अरे जूस पियो ना यह बैठ जाओ तो तुम यहाँ पर आराम से बैठ जाओ बैठ जाओ क्या हुआ बेटा नहीं वहां पे कोई नहीं है तो मुझसे पूछो ना मैं मदद करती हूँ जाकर कीचन में देखो ओके वहां भी कोई नहीं है तो स्टोर रूम में जाकर देखो देख लिया वहां भी कोई नहीं है बैठ रूम में देखा क्या तुम्हें क्या हुआ इतनी ठंड में तुम्हें पसीना की वहा रहा है आउट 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 रोल पकड़ा गया दो चार और चोर बाकी है इस तरह चुप मत रहे यार कुछ तो बोल टेंशन मत ले यार हमारा प्लान परफेक्टली काम कर रहे है बात्रूम में जो गंदे कपड़े रखने वाला खोका है उसमें जाकर ढूंडो चोर पक्का मिलेगा ओके बॉबी का मेसेज आया दो इट वेरी फास्ट मैं सिच्वेशन इस वेरी बैड चला आजा हमें पावर सप्लाई जल्दी काटके होगी पावर किस ने कट किया यार अरे उससे हमें क्या करना है हमें तो जल्दी बावबी को निकालना होगा ये जरूर उन चोरो का ही काम होगा क्योंकि ये सब वही कर सकते हैं पावर सप्लाई काटके घर को लूट लेते हैं वो एई तुम लोग उदर जाओ एई बाकी मेरे साथ चलो इस बार मेरे वोगों को छोड़ूंगा रहे मुझे बेवको बनाने की कोशिश की न तुमने मैं भी देखता हूँ अब तुम्हें पता चलेगा अरे मेरी नसर कमजोर हो गई है चंद्रकला क्या है जड़ा देखना ये दो लोग मेरे सामने कौन खड़े हैं ससुर जी को शीनू की जगा इस वरत को मार देना चाहिए एक ये तो है माजी सच में नजर कमजोर हो गई है था क्यों भाई ये हमारे शुनू भाई है क्या अरे खोल कर देख लेते हैं ना चल छोड़ ना पहचानने के लिए कुछ भी नहीं बचा क्या कहा पहचानने के लिए कुछ भी नहीं बचा है तो बबी हमारे साथ ही होता तो आप क्या करें इन लोगों को ये पता चलने से पहले कि ये उनका श्रिनू नहीं है हमें यहां से भागना होगा अरे रुखना थोड़ी देर और रुखते हैं श्रिन इवास की मां का है बोला उसे अरे क्या हो गया देखो अमा हमारे श्रिनू के साथ क्या किया ए श्रिनू तेरा अगला प्लान क्या है सारे गावालों को लगता है कि ये श्रिनू है और इसी बात का फाइदा उठाकर हम दोनों गैंग को लड़ा देते हैं एक है मुख्या की गैंग और दूसरी श्रिनू की दोनों को आपस में लड़ा देते हैं ऐसाई सिच्वेशन को सम्हालने में लग जाएगा और इसका फाइदा उठाकर हम बॉबी को वहां से निकाल लाएंगे जय बाल कृष्णा सूपर्यार लगता है सीनू के एक्सिडेंट में मुख्या कहात है अभी तक तो शक था अब कंफर्म हैं कंफर्म इसे गाह में नहीं मार सकते इसलिए बाहर बुला कर मारा जान पूछ कर मारा उन लोग ने श्रिडू को गाहों से बाहर निकलके धोके से खंजर गोपा है उसी गैंक का एक आदमी भी नहीं बचीगा हम बलाइसे गाहों से बाहर ले जाकर क्यों मारेंगे हम क्या यहां नहीं मार सकते मैं जाओ, आपि मुर्दों को बेजो भावी ज़िका, चलो आजा अब बांद करो अभी बांच प्लान है यार कमाल का प्लान है कमाल कर दिया अब इन्हें कोई नहीं रोग सकता कोई नहीं रोग सकता हम बज़िए सर फोड़ दो हम लोग आराम से यहां को निकल दाएगे अब आरे देख यारा है सर भोड़ इसका असल में लडाई क्यों हरी इसले कहा मुख्या नापको बार दिया अबे सब लग मेरी बास नोग अरे अरुम अरुम निकल देंगे अजिकत और तो यह था उनका प्लान महेश भाई, तुम बिल्कुल सही थे, वो लोग चोर है, उन लोग ने पुरे गाउं को अपस में लड़ा कर उल्जा दिया, और सब कुछ लूट कर गाड़ी में भाग जाने का प्लान बनाया है, तो यही था तुम्हारा प्लान? हाँ सर, तुम सब को वार्निंग दे रहा हूं, जगड़ा बंद करो और घर जाओ, चलो जाओ, यहां से सब लोग जाओ, लेकिन उन चार होगा क्या सर, इन्हें मैं देख लूँगा, फिर ठीक है, चलो, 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 आप तो अच्छे इंसान है, आपको तकलीव में देखकर तरस आ रहा है, जब किसी को परिशानी हो तो पुलिस से कहता है, और पुलिस को ही परिशानी हो तो क्या? बार-बार बातरूम जाया करो, सच वहीं पर मिलेगा, कहां छुप गई? गुड़नाइट सार, मैं भी चलता हो, हां? चलो, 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 सब्लेट, चलो. ऐसा क्यों बोल रहे थे वो? मुझे नहीं पता क्यों कहा, मेरे सार की कसम, मैंने उन से कुछ नहीं कहा. मेरे पाईल्स के बारे में बता दिया? आप स्टेशन जा रहे हैं क्या? नहीं, तो फिर सुबह आपको जल्दी जाना है क्या? तीन दिनों तक स्टेशन नहीं जाना है मुझे. क्या तीन दिनों तक? शोक क्या हो गई? हां, सप्राइस्ट, सप्राइस्ट हूँ, सप्राइस्ट. पीले, दम ढरे, ग्लास लेके जा और बैक बना के ला थु मेरा पीले, जी भर के, अरे हो गया है टाइम, पीऊंगा तब ही तो दिमाग चलेगा ना, पीले, जी भर के, पीले, जी भर के, पीले, जयादा गाना निकल रहे क्या? बैठने नहीं हो रहा था मुझे अब मैं बैठ गया है कॉंसा केसा है अरे मेरा दोस्त और इसाई की पत्नी है अब इसे क्यों बता रहा है तू चोरी केस में वाव ये तो मेरे गेस्ट है अब क्यों बोल रहे है अरे अरे रग्जा मैं तुम लोगों के लिए चाह नाश्ते का काई रहा हूं अरुंगा अनश्ते आप विन जोका तुम और तुम म्एड का फॉप यूटन है चेक अधिया थी पतलब है उसल्सी किया ख़ोग कर दोषरा जोड है रहा है लगता है फूkaığी बफ्शी स это करो उसमें मेरे दोस्तों को बहुत दर्द हो रहा है तो आइसी क्यों रहे तेरे लिए पेंट किलर मंगवाता हूं ज्यादा हो स्यार मत बढ़ जो बोला वो लेकरा तेरी जात को अटर देरा है जो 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 आए डूंगा जो इसने पुटेज किया खाए है तो और अब दर पुरा मनादर मदर पागल कहीं का अब अखल मनदू है इससे दूर मैटने है इससे चक्कर में पसले तूट जाएगी अब क्या कर रहा हूं तुम लोग धंदे वालियों के साथ जाकर बैटोगा हमारे पेशे का क्या होगा रहे है कितना स्मार्ट दिख रहे है वह सामने मली ने मुझे सिगनल दी या मेरे चोकर इतना कमज़ोर निया कि तरह सिगनल से राग जाएंगे हम लोग चोर लोग है समझी क्या तू अगर तुझे यह सब पसंद है तो अपने घर का अड्रेस दें साथ को हम लोग बहुत जाएंगे बेवड़ा कहीं का चुप कर दो यह पक्का हम लोग को रेप केसमें एक आइडिया है वो क्या है सब पुलिस वाले बीजी है हां यहीं मोका है भाग निकलते हैं मस्ता एडिया अब बांदे से क्यों बढब है भागने का प्लान सुरा तू बता ना पुलिस स्टेशन में आगे बहुत कॉमेडी कर रहा है क्या तो हमारे सी आई आई आगे ना त क्या कर सकता है क्या कर सकते हैं यह तेरे बगल में कामपूरा का मुख्या बैठा उससे पूछ वो बता देगा हो है है तुम पूरा के मुख्यहों उसे कुछ बत पूछो उससे किसी बारे में कुछ पूछो पर गांवाले ने कह था तुम तीर थयत्रा पड़ गया कृश्ट एंहें तो रोखे पुरों को धोता है आम बाशा में बोलू तो हटेला है हटेला तुम क्यों घबर आ रही हो पहली बार है क्या उनसे बोल दूंगा कि दोस्त वैसे रहती कहा हूँ प्रिडम फाइटर अजा मालिया का बर्थडे तुझे मालूम नहीं कि आज ड्राइडे है आज के दिन शराब बेचना आप राध है तेरी हिंम्मत कैसी कि आज के निन अरे इसके सर पर खूंस अवारे शराब बेचेगा सर देखिए इस वक्त होश में नहीं है सर जब यह होश में आगा तब इसकी खबर लूँगा ओके सर सलाइन चड़ा दो इसको लोटाओ अरे यह बताओ सर वह लोग कौन है अगर देव यापर का केस है तो इनका मुख्या कामापूर वाला ही होगा अगर दूसरी किसी रेड में आप पकड़े गए तो मैं खुद अपने हाथों से आपको मार डालूगा मुझे मरने से डर नहीं लगता क्योंकि मरने के बाद भी मेरी आत्मा हुआ ही पर भटकेगी आप प्रोग्राम शुरू किजिए सच में साफ ही सदी माम्मी पापा जादी आई सियाई साब केला जूस लग रहा हुआ है तेरा बहुत नाटा खोल गया चल जा शर्ट सिकुड़ गई है बदल लिज्ये सर्ट वो लोग कौन है काम पूरा का चोरी का केस है साथ तुम लोग सब हट्टे कट्टे जवाल लग रहे हो सर् मिनत करके पैसे नहीं कमा सकते हैं क्या चोरी करने की हिम्मत क्या सब्सक्राइब कर नाम जप रहे हो कौन बालकृष्ण नन्ना मुरी बालकृष्ण वही ग्रेट बालकृष्ण हो हमारे महान निता चंद्रबाबु नैडू के भाई और बहनों लगते हैं तो तुम भी बाल करिश्ण के फैन हो क्योंकि उसकी वजह एं वालकृष्ण के फैन कभी गलाती नहीं करते हैं सांवा करिश्ण का फैने कई शूंका के प्यार पता है आपको उनका वहरे रूप देखा है क्या आपको पता है वो एक चमतकारी है मैं आपको उनके बार में बताता हूँ ध्यान से सुनना सिमा रेटी 30 सेंटर 175 डेज नरसिमा नाइडू 109 सेंटर 100 डेज वो तेलेगु सिनेमा के महानायक है सर्व असल जिन्दे के में एक लेचेंड है सर्व फिल्मों में ही नहीं कैंसर पेशन के लिए फ्री में हॉस्पिटल चलाता है वो जिसकी नीव उनके पिता जी ने खुद अपने हाथों से रखी थी और बेहिसाब जवरतमंदों की मदद किया है अपने बाल कृष्णा ने गलती हो गई है है फेशन वह नहीं होता है जो फर्स देफर्शो का टिकेट खरीदे थमजगे ना फैंद वह होता है जो अपने कलकार की हर अधा को अपने सांसों में बसा ले हमेशा उसे ही याद करे वह होता है असली फैंन I'm proud to say that I'm fan of bal krishna रजा तुम बाल कृष्ण के सच्छे फैन हो मैं यकीन करता हूं लेकिन तुम बाल कृष्ण के डायाड फैन फिल्कुल नहीं हो आप कैसे सकते कि मैं बाल कृष्ण का डायाड फैन नहीं हूं बॉइज गाउर आप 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 है चेव पाल करिष्ण आप आप पाल कृष्ण आप आप आक आप आपु निंदृ निक्सा जिल में बस्ता इड्ली दोसा खास है ऑल कृष्ण हमारी सास है माजभी प्रूटी तो राजा अब मुझे पूरे दिल से येकीन हो गया कि तू बाल कृष्ण का डाइयाड फैन है पर आप उनके डाइयाड फैन है इस बारे में मुझे डाउट है तू ऐसे बोल रहा है और नहीं तो क्या सर फिनिशिंग टच के बिना बाल कृष्ण का तक कैसे खत्म होगी कोका कोला पैपसी बाल कृष्ण सेक्सी काफी दिनों के बाद मेरी मुलाकात बाल कृष्ण के किसी डाइय हाड फैन से हुई है जोश भर दिया तुमने फैंक यू सर तुम लोग कामापुरम किसली आय थे ये बताओ आप तो जानती है फ्रिडम फाइटर अजय मालिया का जन्म दिन है ड्राइडे है सर कामापुरा क्यालावा और कहीं भी बोतल नहीं मिलेगी बस इसलिए है तो ये बताओ क्या ये वही ब्रेंडर आजा है हां सर मजे करो थैंक यू सर देखो मैं सिर्फ इसले जाने दे रहा हूं क्योंकि बात सिर्फ शराब की है लेकिन अगर कहीं कर देता तुम लोग अब मुझे आसपास भी नजर नहीं आओगे स्टेशन से बाहर निकलने के बाद कभी आपसे मुलाकात नहीं होगी सर आप हमारा यकिन कीजी हम रास्ता बदल देंगे हम मैं क्या करो हम मैं क्या करो मैंने जिंदगी में पहली बार गल्ती किया और उसी क समस्या क्या है हम समस्या से भागना चाहते हैं बजाए समस्या का समधान निकालने के तुम्हारी समस्या है तुम्हारा पती और इसका समधान है तुम्हारी डॉक्टरी ये टेबलेट तुम्हें सुस्त बना देगी लेकिन समस्या का समधान नहीं मिलेगा इनसे तो फिर और क्या करूं मैं एक एक करके सारी समस्याओं का साम ना करो समधान निकल आएगा मुझे आपसे बात करनी है सोजा व सुबह बात करेंगे मुझे कुछ बात बतानी थी क्या बताना है बात बात यह है कि जल्दी बोलो जब मैं एक्जाम देने शहर गई थी तो एक्जाम कौन सा एक्जाम मैंने अपनी पढ़ाई जारी रखी है मुझे पहले क्यों नहीं बता एक और समस्या है जो उससे भी बड़ी है और वो कौन से समस्या है जब मैं एक्जाम देने के लिए शहर गई थी तब मैंने वहां पर बॉबी नाम के लड़के से दोस्ती कर ली थी आपने कहा था आप घर नहीं आओगे तो मैंने उसे बुला लिया लेकिन आप अचानक से आ गए तो फिर मैंने उसे बात्रूम में छुपा दिया अरे बापली हमारे बीच ऐसा कुछ भी कुछ भी नहीं हुआ मैं आपकी कसम खा कर कहते हूं आपको मुझ पर विश्वास नहीं है क्या अरे प्लीज एसा मत कीजिए प्लीज प्लीज मैं आपकी पैर पढ़ती हूं ऐसा मत कीजिए प्लीज प्लीज मैं हाँ जोड़ती हूं एसा मत कीजिए प्लीज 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 बहुत अच्छा लड़का है वो कॉलेज का टॉपर है उसका कॉलेज केमबस में जॉब के लि प्लिए मेरी बास तुमाँ उसे कुछ पत्केजिए प्लिए तुने उसे ऐसा कियो गाकर रास्ता प्लिए देखी उसने ऐसे क्या दिया होगा एसा नहीं है, मैंने सच में बोला, तुने सच में बोला क्या, एई, तु इस तरफ जा रहा है, हमने जार साल बड़ी महनर से पढ़ाई किया, हॉस्टिल चल कर अपना प्रोजेक्ट पुरा करते है, तो ही हमारी लाइफ सेट होगी, मेरी बात सुन, हम अपनी लाइफ बाद मे प्रहुत, में नहीं जाएंगे समझा, गाड़ी पीछ ले, गाड़ी घुमा, मैंने कहा गाड़ी पीछे ले, गाड़ी पीछे ले, नहीं कि दूम लोग पागल हो क्या, ज्टेरिंग के साथ मस्ती मत करो, यार, टू एक नंबर का सेलफिश आदमी है, जबान संभाल कर बोल मैं इतनी दुर जख मारने आया था, किसके लिए मैंने पुली स्टेशन की हवा खाई, मैं अगर सेलफिश होता तो ये साब करता, हाँ हर जिसके एक हद होती है यार, हमारे माबाप ने हमें बड़ी मेहनत से पढ़ाया है, हमारी नौकरी ही उनकी सबसे बड़ी खुशी होगी, सबसे पहले हमारे लिए माबाप है, क्या ये सही है कि किसी एक की वज़े से हम तीनों मुश्किल में पढ़ जाए, हाँ वो हमारा दोस्त है ठीक है, अगर दोस्ती और करियर के बीच में कुछ चुनना हो, तो मैं अपना करियर ही चुनूँगा, मेरा करियर और तो और उसने भी हद कर दी, एक शादी शुदा औरत के साथ अफैर करना गलत नहीं है, क्या बता मुझे अपनी बकवास बंद कर, तुस साथ में चले गया या नहीं ए राम, चले यांसे ए राम, ज़रा सोच, दोस्ती के लिए जिन्दगी बरबाद मत कर, अगर तु पकड़ा गया तो ऐसा है तुझे गोली मार देगा तुने उसे एक करेक्टर लेस कहा, अपने दोस्त को मुसीबत में छोड़के जा रहा है तुझे तो तेरा करेक्टर कैसा है, चाहे वो गलत हो या सही हो, पर वो मेरा दोस्त है समझा बौबी ने बहुत बड़ी गलती कर दी ना बहुत बड़ी गलती, वो सजा के लायक ही है नहीं रे, वो सजा के लायक नहीं है रे वो तो कॉलेज का टॉपर है वो चाता तो उसके सारे दोस्त पढ़ाकू होते लेकिन उसने हम लोगों के साथ आखरी बिंच पर बैठना पसंद किया वो मिडल क्लास फैमिली से भी नहीं है वो राइस जादा है, फिर भी उसने हम लोग के साथ रूम शेयर किया वो सच में गलत है यार जब हम अपने फेवरिट स्टार की फिल्म देखने के लिए क्लासेस बंक करके जाते थे वो रात भर जखकर हमें कॉंसेप्ट समझाता था हम हमेशा उसका मजाक उड़ाते थे पर उसने आज तक हमारी बातों का बुरा नहीं माला ये लेक्चर मुझे क्यों दे रहा है, उसने दोस्ती की नाते किया मतलब हम उसके दोस्ते और वो हमारा दोस्त नहीं है वो हमारा रियल हीरो है आज उसकी मुसीबत के कारण सिर्फ हम ही है, समझे उसे सिगरेट पीना सिखाया, दारू पीना सिखाया हम ही उसके टांग हिचते थे, उसकी गल्फरेंड नहीं है मैं उसके अकेला नहीं छोड़ सकता ए, अब तु कहां जा रहे है देख, मैं डर्पोग जरूर हूँ, लेकिन तीरी तरह मतलब ही नहीं हूँ सिद्धू, सिद्धू अ, सौरी यार सौरी बोला ना सौरी यार चुड़ना सौरी बोला यार प्लीज मुझे मुझे माप कर दे यार चल बोबी को लेकर रहे है कितना टाइम खराब कर दिया है तु चल ना बोबी वेट कर रहोगा चल चलते हैं अज़े अज़े लगता है कि बोबी गलत है तो पहले उसे बाहर निकाल और जोर का तमाचमार उसे फिर उससे ये सवाल पुछना कि एक शाद शुदा औरत को कैसे बहगा सकता है वो पर मुसीबत में दोस्त को नहीं चोड़ते है अई यह वापरे यह देखते कि आप उसका हुआ ह हलो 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 मैडम अपी के हैं हलो हरी ओके मैडम हम क्या हुआ अपकोन आप आप नबना कि अधिक हमारे हवाले करते हैं पता हैं कौन है आधी रात को तुम किसी लड़की का पीछा करते हो और फिर अपनी पहचान बता रहे हो ब्लाड़ी फूल्स कि भाई यहां से जाओ कि मैंने कहा नहीं जाओ कि मता बोला ना कि अगरी बताउं अगरा हैं वहां अगरी तुम कि मता भाईपाँ एवाँ कि अगरी और घुचव नहीं गयाँ कि अगरी बताई कि अगर तो अगरी यहां कि अभी वापस आना मात इदर मार दूंगा है वो लड़की का गई अरे वापरे कहां चली गई हो अरे यहीं पर तो थी आखिर गई कहां अखिर गई कहां है सिद्धू वो गाड़ी में भी नहीं है कहां चली गई वो खुशी इस बात किये कि आधी रात में हमने उस लड़की को गुंडों से बचाया उसने हमें थैंक्स भी नहीं बुला यार हम भी तो एक आदमी ही है ना विचारी सोचकर डर गई होगी चल छोड़ चलते हैं चल चोर पकड़े गये हैं यह सोचकर गाउवले शांदी से सो गया होंगे कार को यहीं पर छोड़कर हमें असाई के घर जाना होगा आगे हमें क्या करना हमें कुछ नहीं पता पर बॉबी को कैसे भी निकालना होगा जाए बाल कृष्ट इस टाइम पर तो भूती इदर उदर घूमता रहता है यह कून है बेर अले देखना लगता है वो चला गया उड़ जा अच्छ अरे वो आपसा आगे अरे यार चुप जा मैंने तुम लोगों को देख लिया है यहां कोई है नहीं समझ गए तुम यहां से चले जाओ तुम चाहते हो मैं गाउवालों को बुला दूँ क्या यह लोग फिर से गाउव में वापस क्यूं आ गए सत्ति पंडू की बेटी के लिए तु नहीं आये कोकल राओ की बेटी का बॉइफ्रेंड रमेश है सुब्भ राओ की बेटी के कई बॉइफ्रेंड से थी इस टू फोर इस टू नाइंटी नाइन हार उम्र और घटकाठी के हिसाब से जहां तक मुझे पता है इस गाउव की कोई भी लड़की सिंगल नहीं है तिर तुम लोग यहां क्यों आये हो शराब के लिए अबे चलो मेरे घर पर वो क्यों मादिरा मैं पीना मैं पैग बनाने में पॉर्फेक्ट हूं एक इंच का फर्क नहीं पड़ेगा चलो प्यों चीर्स वो फोटos किसकी हैं कौन हैं वो लुग मेरे दादा तूथ कुड़ी ताता रहाओ मेरे नाना तूथ कुड़ी पापा रहाओ ये कोडी लड़कियों से इतने घिरे हुए क्यों है? मेरे दादाजे प्रीडम फाइटर थे ऐसा क्या? अंग्रेजों के छक्के छुडाने वाले पहली पीड़ी के प्रीडम फाइटर मेरे दादाजी थे आपके पिताजी क्या करते थे सर? चुप करदान करते थे और आप क्या करते हैं सर मैं उनकी विरासत को continue रखता हूं सर एक भी औरत नहीं दिख रही है मेरा मतलब है कि आपकी फैमिली में कोई औरत नहीं है क्या मेरी फैमिली नहीं है I am single but I always mingle मतलब आपकी शादी नहीं हुई है नहीं नहीं हुई है गाह बोलना विटी नहीं दियोगी अगर मैं अभी हां के दू तो सो लड़किया मुझसे शादी करने के लिए भागी आएंगी हां but I hate girls आखिर आप उनसे नफरत क्यों करते हैं confusion यार confusion उनको यही पता नहीं है क्योंने चाहिए क्या अगर उन्हें दो चार बार फोन कर दो तो उनका रवया ही बदल जाता है यही सब देखकर मेरा उन लोगों में से इंट्रेस्ट हट गया है अगर तुम उनको ज्यादा समझाने की कोशिश करोगे तो वह तुमको एक नंबर का पागल समझेंगी अगर तुम कोशिश नहीं करोगे तो वह समझती है कि तुमारे अंदर रोमान्सी नहीं है पाइनली मेरे कहने का मतलब यह है कि लड़कियों के साथ प्यार मोहपत यह सब मेरे जीवन में कपड़े का बिजनेश जैसा है आई मीन गिव एंटेक नहीं समझे क्या अब मैं तुम्हें डिटेल में समझाता हूं सर यह कुछ जादा नहीं हो रहे मानता हूं लड़कियों मुसिवत में डालती है इसका मतलब हम सन्यासी बन जाए पेट्रोल का दाम बढ़ने से गारी चलाने चौड़ देते हैं क्या लाइट मिल के डर से क्या हम लाइट नहीं जलाते भाई ओं तुम लोग मेरी बात नहीं समझोगे लाइट भले ही तुम यूज़ करो लेकिन बिल पडोसी को बरने दो गारी भले तुम चलाओ लेकिन पे महज़ी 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 तुम्हारे दोस्त को मैं बचाओंगा बदले में मुझे क्या मिलेगा पैसा किने चाहिए किसे चाहिए पैसे किसे चाहिए पैसे चाहिए बोलो मैं देता हूं सर आप क्या चाहते हैं सर देविका को पता चलना चाहिए कि मैंने तुम्हारे दोस्त को तुम्हारे दोस्त को उसके सामने मेरी तारीफ करनी चाहिए. उससे मेरी पहचान करा दो. मतलब? महेश बहुत अच्छा इंसान है, उसका मन बहुत साफ है, महेश बहुत महान है. महेश, हमारे लिए भगवान समान है. यह खुद तो अंधेरे में दिखाई नहीं देते, पर हमारे जिन्दगी में उजला करने वाले भगवान है ये, आप ही हमारे भगवान है, कुछ कीजिए सर, अरे, नहीं रे, मैं अपने आदमियों से कुछ नहीं लेता हूँ, महेश, महेश अगर आज तो मेरी जिन्दगी में नहीं होते, तो मेरी जिन्दगी बरबाद हो जाते, क्या तुम हर रोज, बस एक घंटे मेरे साथ बिताओगे, अगर तुम राजी हो तो मैं हर घंटा तुम्हारे साथ बिताओँगा, महेश आप हमारे लिए भगवान है, तुम्हारी जगाओ वहाँ पर नहीं है, यहाँ है, बस यही, एसाई के घर में जाएंगे कैसे, और क्या कहेंगे, मैं तुम लोगों की तरह बचकानी हरकत करके एसाई के दर्वाजे पर जाऊंगा क्या, मैं कौन हूँ तुम जानते हो, मेरे खांदान के बारे में तुमको पता है, तूत कुडी महेश, नाना तूत कुडी पापा राओ, दादा तूत कुडी ताता राओ, फ्रीडम अजाओ, यह क्या है सर, आजाओ, यह कौन सी जगह है, यह सुरंग है रहे, सुरंग है, मैंने बताया था ना, पिछले एसाई की बीबी के साथ मेरा कनेक्शन, वाई-फाई की तरह था, यहां इतना अंदेरा क्यों है सर, एक मिनट, क्यों रे, जटका लगा क्या, हिल गया क्या, आब तक मैंने यही सुना था की, युद्ध के समय भागने के लिए सुरंग बनाई जाती थी, पर कोई मुहपत के लिए सुरंग बनाता है, यह आज दिखा है। यही तो मेरी खासियत है, अगली मर्द कहीं भी सुरंग बना सकते हैं, और स्वार्व का मजा ले सकते हैं, यह तस्वीर है किसलिए है, जिस मर्द को प्यार की बारिश में भीगने का शौक होता है, वो मुहपत की छत्री पास में लेकर चलता है, चलो चलते हैं, चलो रे, चलो हक We can call Scensen E लूकैशन पर आगए हाँ एकूउ कि ला उसी और तोफह layered तुम यह क्या कर रहे हैं मेरे फैसे घर पर हैं तुम्हारे पती से ढरता हूं क्या है जाओote यह शकु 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 इतनी दूर तक आगया हूं तो कुछ देदून शकुंतला उजह कुछ नहीं देना है शकु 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 यह नालायक आज कल गर पर ज्यादा ही रहने लगा चिया हूँ शुट सॉरी यार रॉंग नंबर लगिया पर तुमने कहता है एसाई की पत्ति से म सब्सकु कि चुश में उसकाई को हट्मत कर वारनट तेरे खहरं तक सूरंग ले जाがとうने कon при के यह přas वार WHAT? याराया आपै वहां तूमलो कॢल फॉलो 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 युह यू यू अ वन्टॉख है था तुम भी कन्फ्यूज हो, मुझे भी कर रहे हो मेरी समझ में नहीं आ रहा कहा गया हूँ मुझे रूट मैप देखना पड़ेगा रूट मैप? रूट मैप ही यहां से इधर जाएंगे तो राइट जाओंगा तो सरिता सुलोषना सावित्री है लेट जाओंगा तो हुमारी कल्याणी कावेरी है बैक गया तो कोई रास्ता नहीं है तो फिर सीथे जाना पड़ेगा यह सब कौन है? मेरे ग्राहक लोग हैं पागल कहीं का? शरम नहीं आती? आया बड़ा खुद को फ्रीडम फाइटर के घराने का बोलने वाला तो रुप ना अबे राजा मेरे दादा फ्रीडम फाइटर थे की नहीं? यही सोच रहे हो ना 1937 में जब ब्रिटिश स्टैनिक के साथ युद्ध हो रहा था तो मेरे दादा उनके साथ मैदान में युद्ध कर रहे थे तब मेरे दादा जी ने ब्रिटिश के घर में जाने के लिए स्कुरंग बनाई थी और उससे क्या हुआ? उससे क्या होने वाला था? गोरी अंग्रेजन को क्या ले बच्चे पैदा होने लगे? और अंग्रेजन को ये बात हाजम नहीं हुई तो इंदिया को आजाद होने से दस साल पहले ही मेरे दादा ने उन्हें भगा दिया था और तुम्हारे दादा करते क्या थे? बीज बोना कौन से बीज? इंसानी बीज अच्चे हम लोग अलमोस्ट पहुँच गये हैं अपने दोस्त को फोन करो बॉबी, मेरी बात बिलकुल धान से सुन मैं शाम से तेरी ही बात सुन रहा हूँ अब तुम लोग कर क्या रहे हो? हम लोग एसाई के घर के बेस्टमन टक पहुँच चुके हैं अलो मेरे बार में क्यों नहीं बताया अब शट्ड़ ग्रेट तुद्कुली महश जी की मदद से ही हम लोग यहां तक पहुचे हैं अजी अब ये कौन है आप तू अभी कहां पर रहे बात रूम में बात रूम में हमारा कनेक्शन नहीं है तो रूम में उसको बलाओ अब तिर चट्टे यह मेरे बाप का घर नहीं है कि जो आराम से घुम सकता हूं मैं बात रूम का दर्वाजा लॉक है और सारी लाइट्स भी आफ है स्टोर रूम कहा है ये भी नहीं पता है मुझे अधर लगाओ मैं उसको समझाता हूं मेरी बात ध्यान से सुनो पहले उस खोखे से बाहर निकलो अब दो कदम आगे बढ़ो ओके सर अब राइट में मुड़ जाओ फिर तीन कदम आगे बढ़ो ओके सर तुमारी हाइट कितन है फाइब सेंज सर दो फूट हवा में छलांग लगाओ एक रसी मिलेगी मिल गई सर उस रसी को खीचो तो तुमारे सामने एक सीड़ी आएगी उसके उपर चड़ कर उपर आओ सर में उपर आगया हूँ उपर चड़ने के बाद सीड़ी को उपर खीचना मत भूलना क्योंकि बहुत लोग ऐसी छोटी छोटी गलतियां कर देते हैं हाँ सर अब रेंग ते हुए आगे बढ़ो तुम्हें मुर्गियों का एक दर्बा दिखेगा दर्बा दिखा अँसर उसके अंदर अजगर का बच्चा होगा अजगर का बच्चा मजचा मजाक रे चोटा सा मजचा सर किस तरफ जाओ मैं राइट में आपका राइड या मेर तेरे राइट में आ ठीक है सर कितना स्लो क्यों चल रहा है वे जरा फास चलना राइट में उपर की तरफ बेल नजर आई एक कदम आगे बढ़कर खड़े होजा अब अपनी आखें बंद कर ले सर कुझ जा सर मुझे डर लग मुझे पता था तुझे डर लगेगा इसलिए राइब बंद करने के लिए बोला कुझ जा रहें पुझ जा रहें तर रहें क्यों रहें कोत गया ना अवसर कुझ घुख गया देखा और अवा आशर दीकाना तेरे सामने कौन है थे सामने है अब स्टोर रूम में कूदने के लिए का था, उसके बदले तू बेडरूम में कूद गया, कोई बात नहीं जस्ट पॉलो मी अच्छा, चल, राम से, चल, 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 बाद रूप, ओ शित, डूर लॉक है, आई है, वन्मोर आइडिया, क्लोरो फार्म, हाब इससे क्या करेंगे ये, इसको इतने हलके मेध ले ना रे, इसकी मदद से तो मैंने, जिंदगी में कितने मजे लूटे हैं यार, इसके बारे में तुमको क्या पता है, वो सब तु ठीक है, पर तुम्हारा प्लाइन क्या है, फॉलो मी पापरे, एक और रास्ता, तू रुख जा, तू मच चड़ना, तोड़ देगा, कम आन, फॉलो मी अब तुम लोग देखना, ये रुमाल मैं एसाई के मुँपर डालूँगा, और एसाई पर होश हो जाएगा, आ, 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 तेरी तो पागल कहीं काप, उससे स्टोर रूम में बुलाना ही ने चाहिए था, नहीं तो अब तको बिश्चारा बाहर होगा, हाँ, क्लोरो फॉर्म का असर अगले चार घंटे तक रहेगा, अब हम क्या करें, ये सब इस पागल से पूछो, पंडित चादी करवा सकता है, स समय होश में नहीं है, तो हमारे पास एक ही रास्ता है, कैसे भी करके उन चोरो को इस गाओं में वापस लाना होगा, लेकिन हम उन्हें कहां से लेकर आएंगे, चोर हम बनेंगे, अब में चहरे पे मास्क लगाना होगा, उसके बाद इसाए के घर का दरवाजा और बॉबी को वहाँ से निकाल आएंगे, बापरे, प्लान एक नमबर है, अब चल, तुझा के कार रेडी करता हूँ, है रुख जाओ, ये क्या, तुम लोग अपना प्लान कैसे पना सकते हो, तुम्हारे साथ एक बड़ा आदमी खड़ा है, उसके साथ डिसकस करने का भी क प्लान के प्लान के नहीं आएंगे, फिर से समझाते हैं, ऐसे फिल्में बताओ, जिसमें बाल कृष्णा ने पुलिस का काम किया हो, ये सर, रावडी इंस्पेक्टर, लक्ष्मी नरसिम्हा, इंस्पेक्टर प्रताप, सीमा सिन्हा, यूनिफॉर्म में कभी कॉमेडी करते हुए देखा क्या उन्हें, नहीं सर, तो तुमने क्यों की, हमारे आदमियों से उन लोगों ने उस लड़की को बचा लिया, जो दो मड़र की सस्पेक्ट थी, हमें शक मैं भी बालकृष्णा का फैन हूँ, सर, I love you, सर, हमें, उनके आदर्स और सिधानतों को मानना चाहिए, लेकिन अपनी ड्यूटी को दाओ पर लगा कर नहीं, सरी सर, मैं फॉररं उन पर मर्डर केस तायर करता हूँ, सर, आप मुझे सिर्फ दो घंटे का समय दीजिए, वो जहां कहीं भी होंगे, मैं उन्हें हर हाल में ढूंड निकालूंगे, सर, यार, आखरी वक्त में इसने काम भी कार दिया, क्या बोल रहे हो, इसाई को मार करकर बॉबी को लेकर निकल भी आएंगे, तो कल हम पर ही इंक्वारी शुरू हो जाएगी, और हम सब के सब इसमें फ कर रहे हूं, हमारा समाज ये मानता है कि आदमियों से घलती हो सकती है, लेकिन और तो को इसका हक नहीं है, उसे बेइस्जत करता हुआ, खीचता हुआ, सड़क पर लाख़डा करता है समाज, सही माइने में ये प्रॉब्लम किसे पता है, तुम लोगों को या तुमारे दोस को नहीं है, उस ओरत को है, हम यहां चार मर्द मिलकर कुछ नहीं कर पा रहे हैं, और ये पिदी सी लड़की, मैं ये कर दूंगी, वो कर दूंगी, पहाड़ गिरा दूंगी, भुचाल ला दूंगी, कह रही है, छटी, तुम घर जाकर टीवी प्रोग्राम देखो जाओ, ज अ्रे m 좋은 है, ये क्या तुम ने, मैं तुम्हार हाद जोड़ता हूं इसको बोले मुझे नीचे उतारने के लिए, इस गाऊन की कई और्थे मेरे साहलें, कबभी नहीं, दिदी, मैं तुम्हार Haat जड़ता हूं, मुझे नीचे उतार दो, पलीज, मुझे गलती होगई, थ्यान रखना तुम्हारा दोस्त काहा है। उस गर में बेडरूम में रिभेडरूम काहा है। वहां देखो वो कोने में जो दिख रहा है ना वह ही। यह कहा गई। वहां देखो। ये गावाले अपनी बेटियों की शाधी 16 साल में ही कर देते हैं अगर इनको ओलम्पिक में भेज देना तो ये सब गॉल्ड मेडल लेकर आएंगी याद इस लड़के से कुछ नहीं हो गया यार क्या करेगी वो तुम लोग भी एक नमबर के पागल हो ऀाम कि लादी अपने खिड़के टीं रख़के से कुछ भादी से कुछ वोगिट हो ये भी झाल ये जबर को शेड़के हैं अगर में भादी ये जफ देते हैं अवे दिर दो सब्तष सब्तब सब्तु सब्तब नहीं नहीं अरे बोबी, क्या बिगाड़ा था मैंने तेरा? अरे अरे क्या बच्राउ अब बली आप आप एए तोण के पलंग सोग एए है वो दोनों आगे उड़ा है यार हमारे पास इतना टाइम नहीं है यार गाउवाले कभी भी उड़ सकते हैं अब करो या मरो का समय आ गया है अपना अपना मुठक लो तब फिर मैं क्या करूँ सुरंग खोदने वाले हैं बोले सर नरसिम्मा मेरी बात ध्यान से सुनो वो तीन नौजवान जिने तुमने थोड़ दिर पहले पकड़ा था वो असल में खूनी है वो चार लों की गैंग है और उन में से एक लड़की भी है यह आप क्या कह रहे हैं सर इस वक्त वो तुम्हारे गाउं में ही है और मुझ पर हमला करने के तैयारी करेंगे तुम बपर हमला क्यों करेंगे सर अससे क 충 m abador है इतना सब वने नहीं सार मौसर कपड़ादा नेल डाउन नेल डाउन चलो बोलो यह किसली आयो बोलना यह क्यों आया सर कुछ नहीं मालूम अबी पॉल मोचसे जूट क्यों बोला की पुछी नेवाज का एक्षेंट उगया है इस तंदा तो मेरा तो तो मेरा आख कर दूँगा तुम्हें कुछ करने की जरूतिनी साइड में हट जाओ इन्हें मैं देखता हूँ जमीनों रोके वाजो मैंने तुम्हें बिर्यानी खिलाई तुम्हें शराब की बोत्रे तोफे में दी और तुम लोगों ने मुझे धोका दिया तुम्हें उस लडगी को बचाया जिसने अपने पती और बच्चे का हुन किया क्यों किया तुमने ऐसा हुआ है इसलिया लगा क्या मुसीबत में पढ़ सकते हैं तो उस लड़की को पकल के पुलिस कहवाले करते हैं एसलिए उसका पीछा करते सर और वो जाकर एसाइ के घर में चीब गई और इसलिए वह में ऐसाइ की उसे ढूने क्लिए सर अगर तुम लोग सच बोल रहे हो तो लड़की ज़रूर खर कि अंदर होनी चाहिए अधर करना को शुकति घर की तलाश ही लो जलदी ऑऊ लक्षमी तुम उस रूम में देखो यह सरो के तुम उस तरब देखो ओके सर लड़की यहां पर है लक्षमी इसको ओष मिलाओ यह लड़की लड़की ऊठ लड़की उठ वापरी बेटी स्वाती वुझे बता बेटा आपने मेरी शादी उससे क्यों की थी आपने मेरी सिंदगी क्यों बरबाद की मारकेट जाने के लिए पर्मीशन लेनी पड़ती थी, पढ़ाई के लिए भी पर्मीशन लेनी पड़ती थी, आप से बात करने तक के लिए पर्मीशन लेनी पड़ती थी, ये भी कोई जिंदगी है, मैं उसकी पत्नी नहीं, बल्कि गुलाम थी, वो मुझसे प्यार नहीं करता था, जागीर समझता उसे मेरी पसंद नापसंद से कोई मतलब नहीं था, बस मेरी जिस्म से मतलब था, वो सिर्फ एक जानवर था जिसमें कोई एसास नहीं, एक शादी शुदा आदमी को बस अपनी सिंदेगी में औरत की जरूरत होती है, जबकि एक औरत को सिंदेगी में प्यार की जरूरत होती ह दर्वाजा खोलने में अगर देर हो जाये तो सवालों के जवाब देना होता था इतनी देर से तुम क्या कर रही थी अपनी ही बीवी पर शक करता था हर आत्मी को शक भरी नसरों से देखता एक रात नशे में धूद उसने मेरी बच्ची को जमीन पर पटक दिया और वो वहीं मर गई इसलिए मैंने उस कमीने को मार डाला उसने मेरी छै महीने की बच्ची को मार डाला आप जतना प्यार करते थे वो उसका एक चौथाई भी करता ना तुम्हें संदगी को सार देती भागवान ने मर्द और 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 दोनों को बराबर बनाया लेकिन मर्द पता नहीं क्यों भूल जाते हैं कि और अवरत की भी उतनी ही ख्वाईश और हस्रत होती जितने के उनकी होती है भागवान शेव ने पत्नी को और धांगनी बनाया भागवान विश्णु ने अपने पत्नी को अपने दिल अपने मन में बसाया प्रमदेव ने पत्नी को जुबान पे जग़ दी सिर्फ ये बताने के लिए कि मर्द और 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 दोनों बराबर है लेकिन यह मर और्दों को पहर की जूती समझते हैं तो रो मत में डारो मत मैं तुम्हारे खून के मामले को आत्मरक्षा का केस बना कर दायर करूँगा यह बहुत जल्दी वापस आ जाएगी कॉंस्टिबल्स चलिया दरवाजा खूलने में इतना वक्त क्यों लगा वो गैस पर दूद चड़ा है लेट जाओ एजी सोजाओ सुवह बात करेंगे इस वक्त मंदिर में क्या कर रही हो देविका तुम कॉफी पियोगे सारी वो किसलिए इतने दिनों बाद मुझे अखलाई मेरे दिमाग में पुराने जमाने की छोटी सोच बसी थी जो अपनी पत्नियों को कुछ समझते ही नहीं है मैं भी उन्हीं में से था मैंने तुम्हारे साथ बहुत गलत किया इसके बावजूद भी तुमने मुझ से हमेशा वफादारी की तैंक्स मुझे आपको बताने में डर लग रहा था मैंने में से कंप्लीट कर ली है अच्छा किया पढ़ाई इसलिए कि ता कि आगे जॉब कर सकूँ जो तुम चाहो आपके पीट पीछे मैं अपने घर वालों से माबाप से बात करती हूँ मैंने ही तुम्हें ऐसा करने से मना किया था सॉरी मैं कुछ भी कहती तो आप मेरी हर बात को क्रॉस चेक करते थे आपको याद है मुझे इससे बहुत नफरत है अब जाके मुझे एहसास हुआ जब सारी गलतियों के जिम्मदार आप खोद है तो फिर बताएए मैं क्या कहूं मैं अपनी सारी गलतियां मानता अब कभी ऐसा नहीं होगा अब हम नहीं सिंदकी शुरू करेंगे है है यह बता कि तू बाहर कैसे आया यह खुद पता नहीं हाँ इतना याद है कि उचाई से कुदा था जब मेरी आख खुली तो देखा सुरंग में था फिर मैं बहुत लंबा चला और फिर मुझे एक सेड़ी दिखाई दी ओपर चड़कर दरवाजा खटकटा है तो एक औरत में मेरा पती गर पे नहीं है चल्दी अंदर आओ अरे रुखो ना मेरी बात को सुरो अरे कुछी चलेगा अरे कहा जा रहे हो अबे हसो मा त्यार चुप रहो अगर तू उसके साथ जाता ना तो हम तुझे मार ही डालते है चुप कर यार बेवकूफ कहीं खा हे सुनना मैंने बोला था जिंदिगी की कुछ गल्तियां हमारी जिंदिगी को बहतर बना देती हैं तुम मेरी वो गल्ती हो मुझे यकीन है अब से मेरे पती एक अच्छे इंसान साबित होंगे मैंने नई जिंदगी में एक अदम रखा है मैं तुम्हारी शुक्र गुजार हूँ थैंक यू सो मच मुझे दुबारा कॉंटेट करने की कोशिश मत करना अल दे बेस्ट एक बात तो है मैंने तुम्हें जितना बेवकुफ समझा उतने भी बेवकुफ नहीं हो थैंग गॉड इतना खुश होने की जवरत नहीं फ्रेंड तो बन सकते हो लवर नहीं बन सकते मेरी एक्सपेक्टेशन्स बहुत ज़्यादा है और वो एक्सपेक्टेशन्स क्या है उसकी जॉब यूएस में होनी चाहिए हैंसम होना चाहिए और हेलो हेलो अब मेरी बात सुनो तुम्हें शॉपिंग जाना है सुपर मार्कट जाना है या फिर तुम्हें माई के जाना है या फिर किसी से भी मिलने जाना है और उसके लिए तुम्हें परमिशन लेनी पड़े ऐसे लड़के से शादी बिल्कुल मत करना, बल्कि ऐसे लड़के से शादी करना जो तुम्हारे पीता की तरह, तुम्हें खुश रखे, तुम्हारी सारी पाते माने और तुम्हें फुल आज़ादी दे सिदू, सिदू सार, यह वही लड़के हैं जिसके बारें मैंने आपको बताया था तुमने इने किताबों के सबग सिखाया होगा, मैंने जुंदगी का पार्ट पढ़ाऊंगा पहला सवाल, प्रभास की शादी कब होगी? अब हमें कैसे पता होगा सर्थ, जाके कृष्णम राज से पूछे ना राजा मॉली की दूसरी फिल्म कवर रिलीज हो रही है सर, ये तो उन्हें भी नहीं पता होगा बहुत अच्छे ओके, नाव लास्ट एंड फाइनल क्वेस्चिन उडिसा में, जमीन का दाम क्या है? हेलो सर, आपको पता भी है कि आप क्या बोल रहे हैं? स्मार्ट बनने की ज़रोती है, मेरा आगे स्टाइल मत मारो, समझे? सर, आप हमसे सारे बे मतलब के ही सवाल पूशने हैं से, उमने भी तो प्रिंस्पल की बेटी के फटे में टांग डाली थी ना बेटा यह उस ही का नतीजा है, और मैं तुम से इंजिनेरिंग से रिलेटेट क्वेशन्स पूशना शुरू करता हूं, तो मारा प्रजेक्ट क्या है? जेपी मॉर्गन फाइनेशल सर्विस प्रोजेक्ट सर, कहां से खरीदा? अमीर पेट में, सर, और उसके कितने पैसे दिये? तुम्हिस तुम्हार साथ क्या थे अबीच करता हूं, जै बयर जेदे और झारी किहें है। तो क्या पास भी कर देंगे सर्व टे यह यह जाईबाव्र स्टार डिशुण तुम। झाल झाल